हम लोग को समझ ही नहीं आ रहा है कि हम इतना इतना प्यार समयटे कैसे फिल्म की सफलता और सफलता डिसाइड हो जाती उसके बजट से मुझे चूप रहने के लिए बोला जाता है और कहा जाता है कि आपका पैसा तैय हो जाएगा और तिर्पाठी जू को बता दिया जाएगा सिर्फ एक बंदा काफी है ने इतिहास रचा है मैं आपको कहूं एक साल से जादा हो गया इसको जी फाइप पे आये हुए और इस समें वन बिलियन मिनिट से भी आगे जा चुकी है और मैं सिर्फ इंडिया के बात कर रहा हूं यहां पर मैं जी फाइब गलोबल की बात नही दुबाई है मिडल इस है या यूएस है यूके है कैनडा है औस्टेलिया है मैं उसकी बात ही नहीं कर रहा हूं मैं उसको हम लोग अभी काउंट ही नहीं कर रहे है क्योंकि वो लोग अभी तक डेटा एक अठा कर रहे है और कम से कम मैंने एक नया छोड़ा सा ओफिस बनाया तो मैंने सोचा कि मैं अपने घर के सारे आवर्ड जो है, मैं यहाँ शिफ्ट कर दूँगा, आप यकीन मानिए कि बंदा के आवर्ड ने जगए नहीं छोड़ी, छोटा उसका, तो बंदा ने मुझे इतना दिया, बंदा ने हम सब को इतना दिया, कि हम लोग को समझी नहीं आ पढ़िया किया और साथ में सम्मान और तारीफ इतनी हुई, मेरे लिए सिर्फ जीफाई भी कापी है, जी निरजगर आपको याद हो, तो मैं ये काम अल्मोस्ट बहुत पहले से कर रहा हूं, डॉक्टर साब, डॉक्टर चंदपकाज देवेदी सर ने जब मुझे पिंजर पिंजर दी थी, तब चंदपकाज बनायों को बहुत साल हो गया थी, उसके बाद पिंजर में स्क्रिप पड़े थी, इम्मीजेटली मैंने कहा था, डॉक्टर साब मैं कर रहा हूं, फिर 1971 का डिरेक्टर अमित सागर, उसने कभी कोई फिल्म डायक्ट ने की थी, वो अपने करीब पाथ साल पहले से मुझे रियलाइज हुआ कि यार, मुझे अपने डिरेक्टर्स खोद खोजने होंगे, क्योंकि जिस तरह के स्क्रिप्ट करना चाहता हूं, उस तरह के ओफर्स नहीं आ रहे हैं, ओफर्स हैं, लेकिन वो मेरे मेरे मताबिक नहीं है, मैं जह इस तरह से मैं अपने करियर को आगे लेके जाना चाहता हूं, वहाँ पर जो लोग शौर्ट फिल्में बनाते थे, उनकी फिर बहुत साई शौर्ट फिल्में देखनी शुरू की, बहुतों को कॉंटाइट किया, कुछ लोग ही उनमें से मेरे साथ फिल्म बना पाए, दिवशीश मक उसी को देखते हुए दिपेश जैन ने मुझे मेल किया, स्क्रिप्ट को तब वो एले में थे, तो मैंने स्क्रिप्ट पढ़ी, इमिजेटली मैंने उनको बलाया, चाहे वो अपूरु सिंह कार की हो, जिसका मैंने यूटूब पे TVF का आया था वो, एस्पिरेंट, और मेरे पास जब कहानी आई, सुपन वर्मा मेरे पास ले कि आया था, तब मैंने कहा, डिरेक्टर को ओने तो उन्होंने कहा कि भाई, डिरेक्टर और राइटर तुम्ही चूज करके बताओ, कौन चाहिए, तो मैंने कहा, भाई, वो लड़का है, उसको ले कि आओ, तो इपक किंगरानी जो राइटर है, वो कमाल के राइटर है, वो डेन्मार्क में रहते हैं, और यहां आते रहते हैं काम करने के लिए, फिर राहुल चिटेला से मैं मिला था मीरा नायर के साथ ये काम करते थे, तो मैं मीरा नायर जब आई थी यहाँ पे, तो राहुल चिटेल भहुत था तो Rahul Chitela और मैं उनके सूइट में बैट करके घंटो बात चीद करते रहे और तब मैंने Rahul Chitela से कहा था कि तुम मुझे signing दे दो अभी कि अभी और उसने कोई चीज नहीं बनाई थी उस समय तक मैंने कहा कि तुम मुझे signing दे दो और एक शॉर्ट फिल्म बना लोगे तो दिखा देना, मैं तुम्हारी फिल्म में जरूर रहना चाहिए. तो उसने जो है मेरे कासी एक रुपे दो रुपे दिया तो इस तरह से मैंने राहूल चिटेला को खो जा था और अभी भी मैं कुछ एक नए डिरेक्टर को मैं अभी कुछ समय में फाइनल करने वाला हूँ. मैं आपको बदाओं निरज कि अगर पैसा कमाने के लिए प्रोड़क्शन हाउस खोल रहा है तो यह समझ लिजे कि लॉस ही लॉस है. अगर आप अपने आप अगर आपको फिल्म बनाना फिल्म प्रोड़क्शन करना और क्रियेटिवली फिल्म को शुरू से लेकर अंद तक रूप देना इसका शौक है. तब आप कीजिए. अगर कंट्रोल न बनेगी तो कम से कम आपका नुकसान नहीं होगा फिर आप दूसरी बना सकते हो. अगर नुकसान हो गया तो शायद हो सकता है कि आप इतनी डिस्करेज हो जाओ कि ताला लगा दो. क्योंकि कोई भी अपनी एक्टिंग में पैसा कमा करके मैं लुटाना तो नहीं चाहूँगा. तो एक एंटिटी अलग है. हम तीनों का शौक है विकरम खकर का, सिनेमा बिज है वो एक्टिंग है. लेकिन मैं भी मुझे मज़ा आ रहा है किसी फिल्म का की राइटिंग से लेकर के रिलीज तक उसके बिजनेस आसपेक्ट में भी चीजों को देख करके मुझे अंत तक जाने में बड़ा मज़ा आ रहा है. तो मुझे लगता है कि अब इतने दिन तक सि जाएगा और तिर पाठी जी को बता दिया जाएगा.